Welcome to taste of Indian kitchen. आज मैं आपके लिए sabudane ki khichdi लेके आई हूँ, जो कि बहुत ही आसान तरीके से मैंने बनाई है और बहुत ही यमी लगती है। मेरी फैमिली में को तो सबको बहुत पसंद आई और अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। और ये मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको बताऊँगी जो आप डेली breakfast में बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गैस को कर दीजिए ऑन लो मीडियम फ्लेम पर और इसमें हम एक नॉन स्टिक का पैन लेंगे, आपके पास जो भी आप उसको यूज़ करें। और ये मूंगफली को हम ड्राई रोस्ट करेंगे। देखिए मैंने वन कप ली है, थोड़ा सा मेज़रमेंट में मैंने थोड़ी सी और ज़्यादा ले ली क्योंकि मेरे घर में सबको मूंगफली बहुत पसंद है तो मैंने ज़्यादा ले ली है। और इसको मैंने वन कप लेना है और इसको अच्छे से हमको देखिए इस तरीके से ड्राई रोस्ट करना है। इसको हम इवनली चलाएंगे और बराबर चलाते रहिएगा वरना आपकी मूंगफली जल सकती है। देखिए मेरी ये मूंगफली बिल्कुल रोस्ट होके तैयार हो गई है, स्मोकी स्मोक सर इसमें निकल रहा है। तो अब हम इसको देखिए इस तरीके से ब्लेंडिंग जार में लेके इसको इस तरीके से हम थोड़ा सा दरदरा पीसेंगे, पूरा एकदम इसका पाउडर नहीं बनाएंगे, दरदरा सा पीस लेंगे। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और इसमें हम ऑयल ऐड करेंगे। थोड़ा सा ज़्यादा ऑयल ऐड करना पड़ेगा, लगभग five to six table table spoon. और इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये, मैं सरसों का ऑयल यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं जो आपके टेस्ट का हो। और फिर वन टेबल स्पून मैंने क्यूमन सीड्स लिए हैं, एक इंच अदरक लिया है, फिर twenty to twenty five leaves curry leaves लिए हैं और अनियन को चॉप करके देखिए इस तरीके से हमको इसको फ्राई करना है। और इसको पूरा फ्राई नहीं करना है, थोड़ा सा क्रंच रहे इसलिए हाफ फ्राई ही करना है। ये काफ़ी अच्छा लगता है हमारी डिश में, तो आप इस अनियन को ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। और इसीलिए मैंने फिर अब ये टू मीडियम चॉप्ड टमेटोज़ भी इसमें डालने हैं और इसको मैंने बिल्कुल पहले ही डाला है, बहुत ज़्यादा इसको कुक नहीं किया है क्योंकि ओवर कुक होने से उसका टेस्ट अच्छा नहीं आता। देखिए मैंने रात भर ये sabudana इस तरीके से सोक करके रखा हुआ है। अब हम क्या करेंगे कि इसमें थोड़ा इसको एक स्टेनर लेंगे और स्टेनर के नीचे प्लेट रख लीजिएगा ताकि जो एक्स्ट्रा वाटर है वो आपका उसमें जाए, आपका प्लेटफॉर्म गंदा ना हो। तो देखिए इस तरीके से मैंने निकाल लिया। तो अब ये देखिए sabudana अच्छे से सोक हो चुका है ओवरनाइट। मैक्सिमम इसको मिनिमम आपको six to seven hours maximum पूरी नाइट आपको इसको सोक करके रखना है। थोड़ा सा मैं वाटर डालूंगी ताकि इसकी जो थोड़ी सी थिकनेस है वो कम होगी और इसका जो थोड़ा सा स्टिकीनेस है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। देखिए इस तरीके से। और ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कि ये किस तरीके से इतना अच्छे से सोक हो चुका है। देखिए ये देखिए इतना ये एकदम सॉफ्ट हो चुका है हमारा sabudana और ये बहुत ही खिला खिला बनने वाला है क्योंकि ये इसका सोक करना बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। अब हमने जो ब्लेंड किए थे ग्राउंड नट्स, देखिए मैं इस तरीके से इसमें मिलाऊंगी। और उधर मेरा कढ़ाई पर जितने भी मैंने अभी मसाले बनाए थे वो भुन रहे हैं, तो तब तक मैं यहाँ पर ये देखिए इस तरीके से इसमें मिक्स करूँगी ग्राउंड नट्स को। देखिए मूंगफली अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये देखिए हमारा ये तैयार है बनके।
अच्छे से हमारा ये वेजिटेबल्स जितने भी हैं, अनियन एंड टमेटोज़, ये सब हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इस, मैंने इसमें एक ट्विस्ट डाला है जो कि मैंने इसमें आलू भी डाल दिया है। ये सारी इनमें से कोई भी चीज़ ऑप्शनल है, आप कोई भी चीज़ ऐड करिए उसको, और भी कुछ ऐड कर सकते हैं। मेरे फैमिली के हिसाब से मैंने ऐड किया है, आप इसमें कुछ एडिशन या सब्सट्रैक्शन अपनी टेस्ट के हिसाब से कर सकते हैं। अब देखिए जो हमने sabudana रखा हुआ था वो हमने इसमें डाल दिया, क्योंकि अब अब इसमें ग्राउंडनट से ना इसका जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो एब्जॉर्ब कर लिया। देखिए इस तरीके से हम अब हम बहुत अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। देखिए इस तरीके से, और ये देखिए कितना खिला खिला अभी से ही लग रहा है। It's looking so yummy right now and taste में तो ये बहुत ही अच्छा होता है। अब मैंने इसमें half tablespoon turmeric powder डाला है, टू टेबल स्पून मैंने इसमें कोरिएंडर पाउडर डाला है, धनिया का पाउडर, एंड अब इसमें हाफ टेबल स्पून मैंने किचन किंग मसाला डाला है। और अब मैंने इसमें जो सॉल्ट डाला है, सॉल्ट आप अपने हिसाब से अकॉर्डिंग टू your test डालिए, जो भी आप ज़्यादा या कम पसंद करते हैं उस हिसाब से आप डालिए। देखिए कुकिंग में हम अपना थोड़ा बहुत एक्सपेरिमेंट भी करते हैं अपने हिसाब से, अपनी फैमिली के टेस्ट के हिसाब से। सो ये देखिए हमारा गर्मा गर्म ये sabudane ki khichdi तैयार है। बस गार्निशिंग में मैंने थोड़ा सा इसमें कोरिएंडर लीव्स डाल दिए हैं जो कि बहुत ही अच्छे लगते हैं, यमी लगते हैं इसका टेस्ट। और मेरी जो गैस है वो एकदम सिम पर है ताकि ये नीचे से बिल्कुल भी जले नहीं। और ये देखिए हमारी इतनी टेस्टी sabudana की आप एक बार ट्राई करिएगा, आप लोग खुद बता कहेंगे कि आप बार बार बनाएंगे अपने घर में। It is like मेरी फैमिली तो बहुत पसंद करती है इसको। देखिए कितना यमी लग रहा है और इसका कलर कितना अच्छा है। लास्ट में मैंने गैस को सिम ही रखा है और इसमें मैंने वन लेमन डाला है और लेमन के आप सीड्स पहले निकाल लीजिएगा, लेमन जूस ऐड कर दिया मैंने। अब तो इसका जो फ्लेवर है वो नेक्स्ट लेवल जा चुका है। ट्रस्ट मी, जब आप ट्राई करोगे तभी आपको लगेगा कि ये कितना यमी बना है। प्लीज़ इसको अपने breakfast या अपने आ, शाम के स्नैक्स में ज़रूर सर्व करें। अभी देखिए मैंने इसमें क्या किया है, इसको बस वन मिनट के लिए ढककर लिड बंद करके रख दिया ताकि सेटल हो जाए, सारे मसाले एक दूसरे में मिल जाएं बस। Now it is ready to serve. देखिए कितना अच्छा अच्छी तरीके से मेरे सारे मसाले एंड सारे इंग्रेडिएंट्स मिल चुके हैं। अब मैं इसको सर्व करूँगी। देखिए इस तरीके से, देखिए कितना यमी बना है और कितना खिला खिला बना है। I can not tell you the taste. इसको आप खुद बनाइए और ट्राई करिए और ये बहुत ही न्यूट्रिशियस recipe है, आपके घर में आपके बच्चों को, आपकी फैमिली को बहुत पसंद आने वाली है। और देखिए गार्निशिंग के लिए मैंने थोड़ा सा इसमें कोरिएंडर भी ऐड कर दिया है जो इसमें थोड़ा सा इसके लुक को और अच्छा बनाता है। अगर आपको ये recipe पसंद आई है फ्रेंड्स तो मेरे channel को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो तब तक अपना बहुत अच्छा ध्यान रखिए। मिलते हैं फिर अगली नेक्स्ट recipe के साथ में, नई recipe के साथ में। अगर आप भी मुझसे चाहते हैं कोई recipe बनवाना तो, या आप मुझसे चाहते हैं कोई recipe की recipe जानना तो प्लीज़ मुझको कमेंट में ज़रूर कमेंट।